फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे व्रत स्पेशल साबूदाना और आलू की बहुत टेस्टी पराठे बनाकर तैयार करेंगे। इन पराठों को बनाने के लिए ना आपको साबूदाना भिगोने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। साथ के साथ इसकी खट्टी तीखी हम इसकी सब्जी भी बनाने वाले हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर हमने एक कटोरी साबूदाना लिया, गैस को ऑन कर दिया है। उसके बाद हम डाल देंगे, अच्छे से रोस्ट कर लेंगे इसको। कलर चेंज नहीं करेंगे, बस साबूदाना को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इधर हम साबूदाना अच्छे से रोस्ट कर लिए। ठंडा करने के बाद इसे हम मिक्सर जार में डाल देंगे। इनको मैं एकदम फाइन पाउडर इसका बनाकर रेडी कर लेना है। इधर हमने इसको पीस लिया है, इस तरीके की इसको रखना है। ज़्यादा एकदम पतला सा इसको पीसना है, जैसे गेहूं के आटे जैसा इसको पीस के रेडी कर लेना है। उसके बाद इसे हमें छान लेना है। छलनी से इसको हम छान के रेडी कर लेंगे। बाउल में इधर ट्रांसफ़र कर लेंगे। दो आलू लिए हमने बॉईल किए हुए मीडियम साइज़ के। इनको हमें ग्रेट करना है। ग्रेट करके ही लेना है, क्योंकि ग्रेट नहीं करोगे तो क्या होगा, गिल्टी आ जाएगी पराठे में और पराठा बनाने में प्रॉब्लम आएगा, पराठा अच्छा भी नहीं बनेगा। इस तरीके दोनों आलूओं को हमें अच्छे से ग्रेट करके ही लेना है। इधर हमने बाउल में जो रखा था हमने आटा, उसी में हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे आलूओं को भी। उसके बाद कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। इधर हमने एक चम्मच जीरा लिया है साबुत। अगर आप व्रत में नहीं खाना पसंद करते हो तो स्किप भी कर सकते हो। इधर हमने सेंधा नमक लिए काला वाला आधी चम्मच ब्लैक। इधर हमने काली मिर्च का पाउडर लिया है एक चम्मच। इधर हमने अदरक को ग्रेट करके लिया है। इधर हम थोड़ी सी दो से तीन ग्रीन चिली लिए बारीक कटी हुई, इसे भी डाल देते हैं। इधर हमने मूंगफली का पाउडर लिया है, इसे हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया था, उसके बाद पीस लिया था दरदरा सा, इसको भी डाल देंगे। एक कटोरी भर कर लिया है। इधर हमने धनिया लिया है फ्रेश बारीक कटा हुआ, इसे भी इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ें अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अभी धनिया थोड़ा इसमें ज़्यादा डालना है क्योंकि तभी पराठे हमारे टेस्टी बनने वाले हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अभी थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे इस तरीके से, एकदम से सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। साबूदाना है तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऑब्जर्व करता है, इसे थोड़ा थोड़ा डाल के सॉफ्ट आटा इसका हमें लगाकर रेडी कर लेना है। अच्छे से मसल मसल के आटे को हमें लगाकर रेडी कर लेना है। आटा हमारा लगकर रेडी हो गया, बहुत ही सॉफ्ट आटा लगा हुआ है। इसे हम ढक के 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं रेस्ट पे। इधर हमने सब्जी बनाने के लिए तीन आलू लिए मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए। इनको हमें बड़े बड़े पीसेस में इस तरीके से तोड़ के लेना है, ज़्यादा छोटे पीस नहीं करने, बस थोड़े थोड़े से बड़े बड़े पीस इस तरीके से रख लेने, तभी सब्जी अच्छी बनने वाली है। इधर हमने सारे आलूओं को तोड़ के रख लिया है, गैस को ऑन कर दिया है। इधर हमने कढ़ाई ले ली है, दो चम्मच भरकर इसमें हम घी डाल देंगे। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद दो से तीन ग्रीन चिली लिए बारीक कटी, इसे भी डाल देते हैं। इधर हमने अदरक को ग्रेट करके लिया है, इसको भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। इधर हमने बॉईल किए जो आलू लिए थे, इनको भी सारे आलू इसी टाइम पे हम डाल देंगे।
आलूओं को अच्छे से हमें इनको पहले रोस्ट कर लेना है और जो हमने घी डाला था और जीरा में अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे इस तरीके से। आलू अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। उसके बाद हम डालेंगे एक गिलास भरकर इसमें पानी। अगर आपको ज़्यादा पतली सब्ज़ी चाहिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हो, अगर थोड़ी सी थिक चाहिए तो कम पानी ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम डालेंगे ब्लैक नमक और काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। व्रत वाला जो नमक होता है उसे डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हमें दो मिनट के लिए इन्हें पका लेना है। लिड लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, इसी तरीके से दो मिनट पका लेंगे। नींबू का रस डाल देंगे एक चम्मच, उसके बाद डालेंगे फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। गैस को कर देंगे ऑफ। सब्जी हमारी बनकर रेडी होगी। इसे हम लिड लगा के छोड़ देंगे। उसके बाद हम आटा को चेक कर लेते हैं। आटा हमारा बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। इस तरीके सॉफ्ट आटा लगाएंगे तो क्या होगा, पराठा बेलने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। उसके बाद हम लोइयाँ बना लेंगे। जैसे नॉर्मल रोटी के लिए हम लोई बनाते हैं उसी तरीके से लोई बनाकर रेडी कर लेनी है। इधर हमने पटा ले लिया जिस पे हम रोटी बनाते हैं, उसको इस तरीके से राउंड शेप इसको बना लेंगे। उसके बाद हम लेंगे व्रत का आटा, राजगीरा आटा लिया है। व्रत का आप कुट्टू का, समा का आटा किसी का भी ले सकते हो। उसे अच्छे से कोट कर देंगे उसमें और पतला सा इसको हमें बेल के रेडी करना है। जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरीके की थिकनेस रखनी है। उसे थोड़ी सी हल्की मोटा रहता है, ज़्यादा उत-, उतने पतला नहीं हो पाता है। इस तरीके का हमें पराठा बेल कर रेडी कर लेना है। बहुत ही अच्छा बेल गया है, इसमें बिल्कुल भी बेलने में प्रॉब्लम नहीं आया। दूसरे को भी सेम इसी तरीके से हमें बेल के रेडी कर लेना है। पहले लोई बना लेंगे और फिर हाथ में थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे। लोई बनाते टाइम पे थोड़ा सा हमें व्रत वाला आटा लगा लेंगे और इसको पतला सा इसको बेल कर रेडी कर लेना है। दो तीन पराठे में बेल के पहले से रेडी कर लेने, उसके बाद ही हम सेकना शुरू करेंगे। इधर हमने पराठे बेल के रेडी कर लिए। उसके बाद हमने पैन ले लिया है, उसे गरम कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें हम घी लगा देंगे। गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। उसके बाद पराठा इस पे हम डाल देंगे। अभी इसको हम सेकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद पलट देंगे। बहुत ही अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन इसमें कलर आ गया। उसके बाद हम ऊपर से घी लगा देंगे। आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज कर सकते हो, आप व्रत नहीं हो तो भी आप इसे बना सकते हो। इधर हम पलट देंगे इसको, घी इस, इस तरफ भी लगा देंगे, पलट के दूसरी तरफ भी घी लगा देंगे।
इसे अच्छे से उलट पलट करके गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पराठे को हमें सेक कर रेडी कर लेना है। पराठा हमारा सेक कर रेडी हो गया, बहुत ही अच्छा प्यारा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन। आप इसे एंजॉय कर सकते हो, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अभी हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे दही के साथ या फिर सब्जी जो बनाई है उसके साथ या ग्रीन धनिया की जो चटनी होती है उसके साथ भी इंजॉय कर सकते हो। आपने देखा कितना झटपट से ये बनकर रेडी हो गया। व्रत में आप इसे खा सकते हो, व्रत नहीं हो तो भी आप इसे खा सकते हो। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अपना प्यार सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।